ओम स्री गनीशाय नमदोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 जुलाई गुरुवार के रासी फल के बारे में की यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुँश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है शातिसाथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विद्धियार्तियों को भी उच्छ सिद्ध करने के अच्छे अश्र प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिकशित उच्छ सिद्ध की कामना पूरी हो सकती है ज्यादोस्तो कार्य चेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको ने ने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार्य इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है काम काज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं ज्याद उस्तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावर्न रहेगा सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयोग मिल सकता है यदि आप घर परिवार के साथ किसी कारे को करने का प्रतन करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आप का मन बहुत दिप्रसन रहेगा दोस्तो साथ साथ यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कारे वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेस करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको काम या भ परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिर्ख्त आप अपने करेच्षित्र में व्यास्त होने के कारण तथा जीवन के अन्ये-पहलों पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परिजनों को खलीगी साथि साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्य था आपके कारयले में आपको परिसानियों का सामना करना पड़ सकता है कारय सफलता के लिए आपको द्रण इक्षा सकती और मनोवल की आवश्कता होगी साथि साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तेयार करना चाहिए ताकि प्रती कू साथि साथ कारे चेतर में भी काम के अधिकता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी बरदोर के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरोध पर आज आप नियंतन एम मानी पर सेयम रखे अन्यत बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सैयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इस से आपके प्रेम जीवन में मधुर्ता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकर्शन की भी व्रत दी होगी जैदुस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के उपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आप के लिए बहुती लखी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज ग्रेहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब के इस्तिती रहेगी विद्यार्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तों साथिसाथ आज आप प्राउपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्थे में आगे चल कर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धनके लेन देन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आपके अनुकूल वाता वरण रहेगा हाला कि कारे भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिती रहेगी नौकरी में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशेश रूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपए क्या है दोस्तो आज आप इश्णान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री हरी विश्णु जी का दक्ष्णा वरती संख में जल भरकर अभिशेक करें जा दोस्तो इस प्रकार अभिशेक करने से भगवान श्रीहरी विश्णुजी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको सीग रही सुब फलो की सानी से बनती चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्रीहरी विश्णुजी का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश्रीहरी विश्णु अवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद